हैं कि रूस और अमेरिका जो जंग में तो एक दूसरे के आमने सामने नहीं।
और बड़ी खबर आपको बता दें, रूस की UNSC से बैठक बुलाने की मांग की गई है। केमिकल हमले के खतरे पर रूस की तरफ से यह मांग रखी गई है। रूस का यूक्रेन पर यह बड़ा आरोप है कि जैविक हथियार वो अपने देश में बना रहा है। केमिकल हथियार बनाने का आरोप लगातार रूस लगाता हुआ नजर आ रहा है और ऐसे में अब बायो लैब में हथियार बनाने का जो सीधे आरोप रूस की तरफ से यूक्रेन पर लगाया गया है, उसी को देखते हुए रूस ने अब मांग की है UNSC की बैठक बुलाने की। केमिकल हमले का खतरा लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि तमाम अमेरिका और ब्रिटेन ये दावा कर रहा है, लेकिन अब रूस भी पलटवार करते हुए ये कह रहा है कि देखिए यूक्रेन में जैविक हथियार बन रहे हैं और ऐसे में UNSC की बैठक बुलाने की मांग रूस की तरफ से यहां पर रखी गई है। रूस जो कि लगातार कई देशों में इसका इस्तेमाल कर चुका है, उसके कई साथी देश हैं जो कि केमिकल हमले का इस्तेमाल अपने विरोधियों को पस्त करने के लिए कर चुके हैं, लेकिन अब रूस सीधे तौर पर यह कह रहा है कि देखिए जैविक हथियार कहां बनते हैं, केवल और केवल यूक्रेन में, और इसी खतरे को भांपते हुए अब पुतिन ये कह रहे हैं कि UNSC की बैठक होनी चाहिए। लेकिन यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने रूस के उस आरोप को सिरे से खारिज कर दिया है जिसमें रूस ने आरोप लगाया था कि यूक्रेन अमेरिका की सहायता से केमिकल हथियार बना रहा है। ज़ेलेंस्की ने कहा कि वो एक खुशहाल देश और खुशहाल लोगों के देश का राष्ट्रपति है, साथ ही दो बच्चों के पिता भी हैं। यूक्रेन की जमीन पर केमिकल या किसी भी तरह का कोई भी हथियार नहीं बनाया गया है, ये बात पूरी दुनिया जानती है। अगर रूस इस तरह की कोई हरकत करता है तो वो उससे जवाब जरूर मिलेगा। और अब पुतिन की तरफ से UNSC बैठक बुलाने की मांग रखी गई है।
Одним з головних завдань для нас сьогодні була організація гуманітарних коридорів Суми, Тростянець, Краснопілля, Irpin, Буча, Гостомель, Ізюм. За цей день вже вдалося вивезти майже 40 тисяч наших людей, дати їм нарешті безпеку у Полтаві, Києві, Черкасах, Запоріжжі, Дніпрі, у Львові.
तो यूक्रेन युद्ध में अब केमिकल वॉर का अंदेशा जताया जा रहा है। रूस और अमेरिका के अपने अपने दावे हैं, लेकिन यूक्रेन में मिले जैविक हथियार नियमों का पालन करते हैं, लेकिन अमेरिका ने रखवाए हथियार, अमेरिका ऐसे हथियार नहीं बनाता है। होना था सैन्य इस्तेमाल, जबकि अमेरिका जैविक हथियार नहीं रखता है। ये आपको बता दें कि किस तरीके से केमिकल वॉर का खतरा लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रूस का दावा यह है कि सैन्य इस्तेमाल होना था, लेकिन अमेरिका यह दावा करता हुआ नजर आ रहा है कि अमेरिका नहीं रखता है जैविक हथियार, जो आरोप लगातार रूस की तरफ से लगाए जा रहे थे। और इसके साथ ही आपको बता दें कि इसी केमिकल वॉर को देखते हुए अब रूस की तरफ से यह मांग रखी गई है कि UNSC की बैठक बुलाई जाए। लेकिन इसके साथ ही आपको बता दें कि किस तरीके से लगातार गोलीबारी जारी है।